हलो, नमस्कार, संगीतांजली मीजिक स्कूल में आप सब का स्वागत है, मैं अजेजा, आज मैं आपको नागिन धून सिखाने जा रहा हूँ, बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया है नागिन धून सिखाने के लिए, तो उसमें मेरा मंडोले, मेरा तंडोले रे, वो गाना मंडोले, तंडोले, उसी गाने को मैं आपको बता रहा हूँ और उसके धून को बता रहा हूँ, तो आप उसका आनंद ले सकते हैं, ठीक है, तो मैं कोशिस करूँगा कि आपको उसके सारे टिप्स मैं दे सकों, तो आईए शुरू करते हैं, C-sharp से मैं उसे बजाने जा रह तो आप उसे mix कह सकते हैं, वैसे काफी राग का स्वरूप गा और नी कोमल से है, लेकिन थोड़ा बहुत उसमें, कोमल धा भी यूज़ है और शुद्ध गा भी यूज़ है, तो उसे mix कर दिया गया है, तो आईए, सुनते हैं, यह C-sharp से है, यहां से शुरू करते हैं, और मैं आपको notation बताऊंगा, आप notation पूरा लिखने पहले, एक-एक piece मैं पहले आपको बताता हूँ, क्योंकि इसमें जो music है, वो main है, यह कोई भजन नहीं है, जो शब्द माइने रखता है, इसमें धुन माइने रखता है, क्योंकि जब हम नागिन धुन बजाते हैं, तो उसमे music जो है, वो ही सबसे ज़्यादे माइने रखता है, तो इसलिए मैं उसी को ध्यान में रख करके आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें एक trick और मैं बताता हूँ आपको, जब आप harmonium बजाते हैं, तो harmonium में एक stopper होता है, जो base note होता है, जो harmonium के इधर शुरू में, आप जाए, जैसे इसको देखिए, यह आवाज आ रहे हैं, तो यह है C sharp का base note, तो वो आप अगर keys नहीं भी बजा रहे हैं, फिर भी वो आवाज आ रही है, तो चुकि बीन का जो एक style होता है, बीन की जो आवाज होती है, उसमें अगर आप यह base note खोल करके फिर आप अगर बजा बाव आता है, जो बीन का जो effect होता है, वो आता है, और फिर harmonium बजाने में भी इसमें एक technique है, कि जब आप एक स्वर ले रहे होते हैं, तो दूसरे स्वर पर हलका हलका touch होता रहता है finger, तो आपको मैं वो भी बताऊंगा, कैसे होता है वो, तो आप कोशिस करेंगे उसको करन ठीक है, तो सबसे पहले आईए, सबसे पहला music आप इसे सीट लिजिए, इसमें है, रे सा गसा रे नी सा ली, नी कोमल है इधर, बजेगा, रे सा गसा रे नी सा ली, रे सा गसा रे नी सा, और दूसरे बार सा पर रुख सकते हैं, तो ये continuous, चार बार, आठ बार बजा हुआ है, तो आप इसे बजा सकते हैं, इस तरह से, ठीक है, दूसरा music जो है, वो है, रे गापा, रे गापा, धापा, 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 तीन बार धापा, ठीक है, रे गापा, धापा, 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 तीन बार, फिर, और फिर वही music शुरू होगा अब ये दोनों music को मैं आपको बजा के सुना रहा हूँ ज़रा ध्यान से देखें अब ये देखें के सुना रहा हूँ ज़रा ध्यान से सुना रहा हूँ ज़रा ध्यान से देखें ठीक है इसके बाद का music जो हम paragraph शुरू करते हैं उससे पहले जो मंडोले मेरा तंडोले से पहले एक music और है उसे आप समझ लें वो है पापा मागा दो बार फिर से आप नोट करें इसे पापा मागा दो बार नी नी धापा नी धापा दो बार फिर डबल स्पीड में चलेगा सानी धापा नी धापा सानी धापा नी धापा माँ धापा मागा पा मागरे मागरे सा गरे सा नी सा गरे सा ISार आपर शुद्ध यूज हुआ है मेरे खयाशे गरे सा नीज और उसके बार फिर जूड जाएगा पहले वाले music से ठीक है अब दूसरे म्यूजिक को एक बार फिर से सुनिये पूरी तरह अब यहां से शुरू होगा मन डोले मेरा गौर कर दिये मन डोले रे मागा डोले मेरा तन डोले मेरा दिल का मेरे तन तन डोले मेरे दिल का रया करार रे करार सारे रे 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 सासा नीधा नी कोमल है और धा शुद्ध है लोवर नी लोवर धा ठीक है मन डोले मन डोले मन डोले मेरा अ अ तन डो雁द्ध है तन डोले मेरे दिल काै गया करार रे रे रे? ठीक है? कौन कौन धासासा कौन बजाए रे रे गागा कौन बजाए बासुरिया अब इसे पुरी तरह मैं सुनाता हूँ मन दोले मेरे दंडोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया अब इसे बजाने के बार फिर वही म्यूजिक शुरू हो जाता है ठीक है? अब इसके आगे जो म्यूजिक है वो है जब आप मंदोले गाते हैं ना उसके बाद लास्ट में मंदोले मेरा तंडोले मेरे दिल का गया करार रे गोन बजाए पहसरिया अब ये notes आप लिख ले रेधा रेधा सा रेधा सा रेधा सा रे मागा यहापर शुद्ध गा प्रियोग है आप देखें ध्यान से रेधा सारे मागा सारे मागा दो बार सारे मागा सारे मागा फिर दो पार्ट में आप इसे याद कर ले एक पार्ट ये दो बार सारे मागा सारे मागा है उसमें और दूसरे पार्ट में सारे गरे याँ को मलगा है सारे गरे गरे सारे और इस म्यूजिक को दो बार बजाएंगे अब देखिए मैं इसे अच्छी तरह बजाता हूँ करार रे मोन बजाए बासुरिया अब अंतरा शुरू करेंगे और वो इस तरह है मधूर मधूर सपनों में देखे मैंने राह न भेली अब इसके नोट्स को आप समझ रहें मधूर पापा मधूर दादसा सपनों सासात निनी सपनों में धापा देखे धाधानी नी मैंने फिर धाधानी नी धाधानी नी राह धापा नी न भेली अब इसे पूरी तरह इस तरह बचाएंगे मधूर मधूर सपनों में देखे मैंने राह न भेली इसके बाद एक म्यूजिक है यहाँ और वो है पापा धानी सानी पापा धानी सानी धापा धापा मानी धापा तो इसे अच्छी तरह याद कर ले अब उसके बाद फिर आप गाते हैं मधूर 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 सपनों में देखे मैंने राह न भेली अब यहाँ एक छोटा सा फिलर आता है दूसरी पंती से पहले वो है धारे सारे निसा धनी छोड़ चली तो इसको भी याद कर ले जाने कहां अकेली चली मैं जाने यहाँ गोर करें यहाँ पर बहुत ही अच्छा धुन आया है छोड़ चली मैं लाज का पहरा जाने कहां अकेली ठीक है और इसके बाद भी एक म्यूजिक आता है और वो म्यूजिक इस तरह से हम बजाएंगे तो छोड़ चली जब गाते हैं छोड़ चली मैं लाज का पहरा जाने कहां अकेली चली मैं जाने कहां अकेली फिर मन डोले जैसे हम गाते हैं ठीक उसी तरह इस बंक्ति को गाएंगे रस धोले धून मोह गोले जैसे ठंडी पड़े फुहार रे और फिर म्यूजिक ठीक है फिर से एक बार देख लो सानिधा पामा पामा गारे सा रस घोले धून मोह गोले जैसे ठंडी पड़े फुहार रे कौन बजाए बासुरिया फिर वही म्यूजिक महा से मन दोले मेरा तंडोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया ठीक है और इसके बाद फिर वही म्यूजिक बजाएंगे जो हम पैराग्राप शुरू करने से बजाए थे अंतरा का जो हम शुरू किये थे मधूर मधूर उससे पहले एक म्यूजिक जो मैं आपको बताया वही म्यूजिक फिर बजेगा अब चलेगा दूसरे अंतरे को हम गाएंगे कदम कदम पर और ये बिल्कुल उसी तरह ट्यून है जैसे मधूर मधूर हम गाए पहले पहराएंगे कदम कदम पर रंग सुनहरा ये किसने बिकराया नागन का मन बस करने को नागन का मन बस करने ये कोहन सपेरा आया एक पर फिर से देखें नागन का मन बस करने ये कोहन सपेरा आया यहां पर वश हैं मैं बस बोले जा रहा हूं नागन का मन बस करने ये कोहन सपेरा आया ना जाने जिस तरह से पहले पराग्राफ में पहले अंतरे में किये थे ना जाने कोहन सपेरा आया और फिर दूसरी लाइन यहां से सुरू करेंगे पग डोले दिल यूं बोले तेरा लेके होके रहा शिकार रे कौन बजाए बांसरिया यह हो गया पूरे अस्थाई और अंतरे का म्यूजिक एक बार मैं इसे म्यूजिक के साथ थोड़ा सा बजा देता हूँ चुकि मुझे शब्द याद नहीं है मुझे बीच-बीच में शब्द को देखना पड़ता है तो मैं ध्यान उधर चला जाता है मेरा इस तरह से यह शुरू होगा और देखिए एक और चीज मैं बताना चाहूँगा जब हम कोई भी नोट्स को बजाते हैं तो देखिए ये दूसरे फिंगर से दूसरे उंगली से जो है ना हम किसी दूसरे नोट को हिट करते रहते हैं तो वो एक बीन बजने का जो है एक प्रभाव डालता है वसे देखिए एक और चाहूँगा किसी दूसरे नोट गालता है मन डोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया मन डोले मेरा तन डोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया अब दूसरे मिजिक को यहां से बजाएंगे मन डोले मेरा तन डोले मेरे दिल का गया करार रे अच्छा अब जो है मैं आपको एक बार सभी मिजिक के साथ रुकरुक करके ही पूरे धुन को गा देता हूं ताकि आप समझ पाएंगे किस तरह से उसे गाना है यहां से शुरू करते हैं किस तरह से बार अच्छा करते हैं अच्छा करते हैं अच्छा करते हैं पूरे खाएंगे किस तरह दो है झाल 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 जैसे ठंदी बड़े फुहार रे वोन वजाए बासरिया जैसे ठंदी कदम कदम पर रंग सुनहरा ये किसने बिखराया नागन का मन वश करने ये कौन सपेरा आया ना जाने कौन सपेरा आया रस्पग डोले दिल यूं बोले तेरा हो के रहा शिकार रे कौन बजाए बास रे मन डोले मेरा तन डोले मेरे दिल का गया से करार रे कौन बजाए बास रे और लास्क में इसे थोड़ा तेज कर देंगे का लाए बास रे का ले यू थोड़ तो प्रह बास रे के रे और इस तरह से ये नागिंधुन बजता है तो आप इसे बहुत ही आराम से धीरे धीरे एक-एक पंक्ती को याद करें मैं ये जरूर बताता हूँ हर वीडियो में बताता हूँ कि आप एक-एक पंक्ती को पूरी तरह तयार कर लें और उसके बाद ही आप आगे बढ़ें दूसरी पंक्ती को करें ऐसा नहीं कि जैसे इस वीडियो में पूरे गाने को बताया गया है तो आप एक एक लाइन को एकदम करते चले जाएं साथ के साथ तो आप perfection नहीं ला पाएंगे और आप बहुत गलतियां करेंगे उसमें तो इसलिए एक पंग्ती में एक music को जो मैं notation बताया हूँ आपको वो notation लिख लें और फिर उसे बजाने की कोशिस करें और देखें कि सही बज रहा है या नहीं अगर आप सुनेंगे खुद भी आप सोच सकेंगे थोड़ा कि वो सही बज रहा है या नहीं और नहीं तो बाद में वीडियो में देख करके उसे देखा जा सकता है कि exactly उसी तरह बजा रहे हैं जैसे मैं बताया हूँ या नहीं तो इसे आप बजाए और अच्छा से प्रैक्टिस करें और म्यूजिक का आनन्द लें फिर मैं दूसरे वीडियो में आप से मिलूँगा तब तक के लिए नमस्कार